जय हिंद दोस्तों, जय हिंद बच्चों। ज्योग्राफी की MCQ Practice Series में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज अपना ज्योग्राफी का 12वां एपिसोड है और आज हम आपके छठे चैप्टर भारत के संदर्भ में नियोजन और सतत पोषणीय विकास के महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन हैं उनका अभ्यास करेंगे। आप सभी को इसके अंदर भाग लेना है और लास्ट में आप अपना रिजल्ट है वो जरूर शेयर करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले प्रश्न के साथ। भरमौर जनजातीय क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश या उत्तर प्रदेश? क्या होगा सही उत्तर? भरमौर जनजातीय क्षेत्र, बिल्कुल सही उत्तर है आपका हिमाचल प्रदेश, यानी इस प्रश्न का 3 नंबर ऑप्शन है वो बिल्कुल सही है। चलिए दूसरा प्रश्न, किसी क्षेत्र का आर्थिक विकास, इकोनॉमिक डेवलपमेंट, किस तत्व पर निर्भर करता है? गौर कीजिएगा, आर्थिक विकास की बात हो रही है यहां पर। धरातल, जलवायु, जनसंख्या या संसाधन। किसी क्षेत्र का आर्थिक विकास निर्भर करता है वो है वहां मिलने वाले संसाधनों पर। तो सही उत्तर 4, बिल्कुल सही, बहुत ही प्यारा प्रश्न। अगला प्रश्न है पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम। इस चैप्टर के अंदर कुछ प्रोजेक्ट दिए गए हैं, उन्हीं में से एक है पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम में क्षेत्र की ऊंचाई कितनी ऊंचाई से अधिक है? 500 मीटर, 600 मीटर, 700 मीटर या 800 मीटर। क्या होगा सही उत्तर? याद कीजिए 1981 में पिछड़े क्षेत्रों पर जो राष्ट्रीय समिति बनी थी उसने सिफारिश की थी भी कितने ऊंचाई वाले क्षेत्रों को पर्वतीय क्षेत्र की इस स्कीम में शामिल करना है, और वो है ऊंचाई 600 मीटर से अधिक, बिल्कुल सही। दूसरा ऑप्शन है वो इस प्रश्न का बिल्कुल सही है, 600 मीटर से अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों को शामिल करने की सिफारिश हुई थी। अगला प्रश्न, सूखा संभावी क्षेत्र कितने जिलों में पहचाने गए हैं? सूखा संभावी क्षेत्र जो विकास कार्यक्रम चला था, चौथी पंचवर्षीय योजना में चला था, 1967 में, 1967 में योजना आयोग ने इसके लिए कितने जिलों को आंशिक या पूर्ण रूप से चिन्हित किया था, वो ही संख्या आपको बतानी है। फटाफट जवाब भी आपके आ रहे हैं, बहुत बढ़िया। और सही उत्तर बिल्कुल 3 नंबर ऑप्शन, यानी 67 जिलों को पूर्ण या आंशिक रूप से पहचान है वो की गई थी।
चलिएगा जी अगला प्रश्न, भरमौर क्षेत्र की प्रमुख नदी कौन सी है? बहुत ही सिंपल और प्यारा सा प्रश्न। पहला प्रश्न था भी भरमौर क्षेत्र का संबंध किस राज्य से है, तो हमने बात की थी हिमाचल प्रदेश, और उसमें भी आपको याद होगा चंबे जिले के जो दो तहसील थी भरमौर और हाली, वो इसमें शामिल थी। अब बताना है भी प्रमुख नदी कौन सी है, चेनाब, व्यास, सतलुज या फिर रावी। बिल्कुल सही उत्तर है वो है ऑप्शन चार, रावी नदी यहां की प्रमुख नदी है। इसके साथ साथ आपने गौर किया होगा इसी क्षेत्र में रावी की दो सहायक नदियों की बात भी की जाती है। एक है उनमें से तुंदाह नदी, ये भी आप गौर कर सकते हो, तुंदाह नदी, और दूसरी है बुधिल नदी, जो कि रावी नदी की सहायक नदियां हैं। चलिए अब बात करें अगले प्रश्न की। भरमौर क्षेत्र में कौन सी जनजाति निवास करती है? बहुत ही प्यारे प्यारे प्रश्न है। भोरिया, गद्दी, मारिया या भील। क्या है जी सही उत्तर? बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ही आसान सा प्रश्न। भरमौर क्षेत्र में गद्दी जनजाति है वो निवास करती है, यानी ऑप्शन दो बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न, our common future, our common future एक रिपोर्ट है, ये किसने प्रस्तुत की थी ये आपको बताना है। ब्रंटलैंड ने, मिडोस ने, एहरलिच ने या राष्ट्र संघ ने? सही उत्तर, और सही उत्तर है बिल्कुल, और वो है ब्रंटलैंड। पहला ही ऑप्शन इसका सही आ जाता है। और इसी अवर कॉमन फ्यूचर को आपको पता है इसे ब्रंटलैंड रिपोर्ट भी कहा जाता है। आपको याद आ रहा होगा पर्यावरणीय मुद्दों के ऊपर विश्व समुदाय की बढ़ती चिंता को ध्यान में रखकर संयुक्त राष्ट्र संघ ने विश्व पर्यावरण और विकास आयोग डब्ल्यू ई सी डी का नाम आपने सुना है। इन्होंने एक इस संयुक्त राष्ट्र संघ ने इसकी स्थापना की थी और इसके प्रमुख थे नॉर्वे की प्रधानमंत्री थी गरो हार्लेम ब्रंटलैंड, और उन्हीं के नाम पर इस रिपोर्ट का नाम ब्रंटलैंड भी है। और इसका रिपोर्ट का शीर्षक जो था वो था अवर कॉमन फ्यूचर, हमारा साझा भविष्य। अगला प्रश्न, इंदिरा गांधी नहर किस बांध से निकाली गई है? आईजीएनपी, बहुत प्यारा प्रश्न। किस बांध से निकाली गई है, उस बांध का नाम बताना है। भाखड़ा, नांगल, हरीके या थीन। क्या होगा सही उत्तर?
बिल्कुल, और सही उत्तर है ऑप्शन तीन, बिल्कुल हरि के पतन, हरि के बांध जिसको कहा जाता है, और यहां से निकाली गई है इंदिरा गांधी नहर। अब एक प्रश्न भी साथ में आपसे पूछ लेता हूं, आपको कमेंट सेक्शन में जवाब देना है। हरि के बांध पतन जो बनाया गया वो किन दो सहायक, किन दो नदियों के संगम पर है? किन दो नदियों के संगम पर हरि के बांध है वो बना हुआ है, ये जरूर बताइएगा आप बाद में। अगला प्रश्न, प्रादेशीय नियोजन, प्रदेशीय या प्रादेशीय नियोजन का संबंध है आर्थिक व्यवस्था के विभिन्न सेक्टरों का विकास, क्षेत्र विशेष के विकास का उपागम, परिवहन जलतंत्र में क्षेत्रीय अंतर, या फिर ग्रामीण क्षेत्रों का विकास। ये तो पाठ्य पुस्तक का ही एक प्रश्न है, आपने अभ्यास भी किया है। प्रादेशीय नियोजन या प्रादेशिक नियोजन का संबंध किससे है? बिल्कुल दूसरा ही ऑप्शन इसका सही हो जाता है, क्षेत्र विशेष के विकास का उपागम है, एक तरीका है ये। अगले प्रश्न की बात करें, I T D P, I T D P निम्न में से किस संदर्भ में वर्णित है? इसका संबंध बताना है किससे है। समन्वित पर्यटन विकास कार्यक्रम है ये, समन्वित यात्रा विकास कार्यक्रम है, समन्वित जनजातीय विकास का प्रोग्राम है, या फिर समन्वित परिवहन विकास का प्रोग्राम है। क्या है सही उत्तर? यानी इसकी फुल फॉर्म है एक तरीके से, इंटीग्रेटेड ट्राइब्स डेवलपमेंट प्रोग्राम। बिल्कुल सही उत्तर ऑप्शन तीन, समन्वित जनजातीय विकास कार्यक्रम इसकी फुल फॉर्म है। अगला प्रश्न, इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र में सतत पोषणीय विकास के लिए इनमें से कौन सा सबसे महत्वपूर्ण कारक है? कृषि विकास, पारितंत्र विकास, परिवहन विकास या भूमि उपनिवेशन। आईजीएनपी में सतत पोषणीय विकास के लिए सबसे महत्वपूर्ण कारक कृषि या पारितंत्र। बिल्कुल सही उत्तर है ऑप्शन दो, इकोसिस्टम का डेवलपमेंट करना, पारिस्थितिकी का विकास करना। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस वैधानिक संस्था द्वारा भारत में नियोजन का कार्य किया जाता है? वर्तमान में कौन सी संस्था है जो प्लानिंग का काम संपन्न करती है? राज्यसभा, लोकसभा, नीति आयोग या वित्त मंत्रालय?
बिल्कुल सही उत्तर ऑप्शन तीन, नीति आयोग। इसकी स्थापना कब हुई थी आपको पता है? एक जनवरी 2015 को हुई थी। इससे पहले इसके स्थान पर कौन सी संस्था थी? और वो थी योजना आयोग, जो गैर संवैधानिक संस्था थी योजना आयोग। और इस योजना आयोग की स्थापना हुई थी 1950 में और फिर इसके स्थान पर आ गई 1 जनवरी 2015 को NITI Aayog, N I T I, National Institute of Transforming India, ये इसकी फुल फॉर्म है। अगला प्रश्न है जी, पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम। एक बार फिर हम उसी प्रोजेक्ट के ऊपर आगे, निम्न में से किस पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ किया गया? बहुत ही प्यारा प्रश्न। ये तो सभी योजनाओं में आपको ध्यान रखना ही रखना है भी कौन सा किस पंचवर्षीय योजना में चला था। तो सही उत्तर क्या है इसका? चौथी, पांचवी, छठी या सातवीं? पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम जी बिल्कुल, ये स्टार्ट हुआ था पंचम यानी पांचवी जो पंचवर्षीय योजना है उसमें स्टार्ट हुआ था। पांचवी पंचवर्षीय योजना का आपको पता होगा टाइम पीरियड है 1974 से लेकर 1978 की बात होती है, इसके बीच ये चला था। तो पांचवी पंचवर्षीय योजना में ये कार्यक्रम संचालित रहा। अगला प्रश्न एक बार फिर योजना से, सूखा संभावी क्षेत्र विकास कार्यक्रम निम्न में से किस पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ किया? चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं, वही ऑप्शन उसी प्रकार के। अभी हमने किया पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम पांचवें में, लेकिन यह बताना ये प्रोग्राम किस पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ हुआ। तो ध्यान रखिएगा इस प्रश्न का सही उत्तर जब चौथे और पांचवां दिया है तो उत्तर जाएगा ऑप्शन एक, बिल्कुल पहला ही ऑप्शन, चौथी पंचवर्षीय योजना में इसकी शुरुआत हो गई थी और बाद में पांचवीं पंचवर्षीय योजना में इसके कार्य क्षेत्र को और बढ़ा दिया गया है, बढ़ा दिया गया था। और आज आपको पता है सूखा संभावी जो प्रोग्राम है ये उन्नीस सौ पिचानवे छियानवे में जो जल संभर विकास कार्यक्रम चल रहा था उसके अंदर इसको शामिल है वो कर दिया गया। अगला प्रश्न, इंदिरा गांधी नहर की संकल्पना यानी ये जो कंसेप्ट है वो किसने दिया? भी इस प्रकार से हम इंदिरा गांधी नहर है वो बना सकते हैं जिससे क्षेत्र का इकोलॉजिकल इको जो कहते हैं इकोसिस्टम है वो डेवलप हो सकता है। अमर्त्य सेन, कंवर सेन, इंदिरा गांधी या महबूब उल हक? सही उत्तर क्या होगा?
ये लास्ट ईयर बोर्ड में आया भी था ये प्रश्न, और सही उत्तर है वो है कंवर सेन। कंवर सेन का नाम इसके अंतर्गत लिया जाता है जब इंदिरा गांधी नहर के कंसेप्ट की बात आती है। और ये कंसेप्ट उन्होंने कब दिया था? 1948 में। आप ये भी ध्यान रख सकते हैं, कंवर सेन ने ये कंसेप्ट दिया था 1948 के अंदर। अगला प्रश्न है, नियोजन को कितने वर्गों में वर्गीकृत किया गया है यानी बांटा गया है? नियोजन के प्रकार बताने हैं, दो, तीन, चार या पांच। क्या है जी सही उत्तर? तो वो वर्गीकरण की बात करते हैं तो वो है दो प्रकार, और दो प्रकार है वो कौन से ऑप्शन में है जी? पहले ऑप्शन में है, इसलिए ऑप्शन हो गया अपना एक सही। और वो दो नाम कौन से आते हैं? एक नाम आता है खंडीय नियोजन और दूसरा नाम आता है प्रादेशिक नियोजन। तो नियोजन दो तरीके से किया जाता है, प्रादेशिक और खंडीय नियोजन। अगला प्रश्न है जी, आर्थिक विकास में प्रादेशिक असंतुलन कम करने के लिए बनाए गए नियोजन को क्या कहते हैं? आर्थिक विकास में प्रादेशिक असंतुलन को कम करने के लिए जो प्लानिंग की जाती है उसे क्या कहा जाता है? खंडीय, प्रादेशिक, जिला या ग्राम नियोजन। तो प्रादेशिक असंतुलन की बात आती है, स्टेट के अंदर जो इनबैलेंसिंग होती है उसके लिए बात है, तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन दो, प्रादेशिक नियोजन कहा जाता है उसे। अगला प्रश्न है जी, योजना आयोग ने किस वर्ष देश के सड़सठ जिलों को पूर्ण या आंशिक सूखा प्रभावी जिलों के रूप में चिन्हित किया था? एक सड़सठ जिलों का प्रश्न वाला क्या उत्तर था, सड़सठ जिले, वही वापिस आ गया घूम फिर के। शुरू में योजना आयोग था, आज इसकी जगह नीति आयोग है। सड़सठ जिलों को पूर्ण या आंशिक सूखा प्रभावी जिले के रूप में चिन्हित किया था। आपको सन बताना है, वो सन कौन से हैं? बासठ, सड़सठ, बहत्तर या अठहत्तर। सही उत्तर बिल्कुल दूसरा ही ऑप्शन वो है वर्ष 1967, 1967 में इनकी पहचान की गई थी। अगला प्रश्न, वापिस हम हिमाचल की तरफ रुख कर रहे हैं। भरमौर क्षेत्र को कब अधिसूचित जनजातीय क्षेत्र है वो घोषित किया गया था? चौसठ में, पिचहत्तर में, चौरासी में या चौरानवे में? कब किया गया था? याद आ रही होगी तारीख 21 नवंबर 1975। तो सही उत्तर हो गया ऑप्शन दो, 21 नवंबर।
उन्नीस सौ पिचहत्तर को अधिसूचित किया गया था, नोटिफिकेशन जारी हो गया था। अगला प्रश्न, गद्दी जनजाति के लोग कौन सी भाषा बोलते हैं? गद्दी जनजाति कहां रहती है? भरमौर जनजातीय क्षेत्र के अंदर, हिमाचल प्रदेश के अंदर है। चंबा जिले की दो तहसीलें भरमौर और होली इसके अंदर शामिल है। वो भाषा कौन सी बोलते हैं? हिंदी, याली, गदियाली या संस्कृत? तो सही उत्तर है वो है गद्दी जनजाति के लोग गदियाली भाषा है वो बोलते हैं। याद आ रहा होगा, गदियाली भाषा बोलते हैं। और ये लोग ऋतु प्रवास भी करते हैं, मौसम चेंज हो जाता है तो जगह चेंज कर लेते हैं। अगला प्रश्न, किस वर्ष सिंचाई आयोग ने, इरिगेशन जो आयोग था उसने 30% सिंचित क्षेत्र को आधार मानकर सूखा संभावी क्षेत्रों का परिसीमन किया था? चौसठ, बहत्तर, बयासी या नवासी? सूखा संभावी क्षेत्र के कुछ प्रश्न हमने पहले भी किए। ये चौथी में स्टार्ट हुआ, पांचवी में इसका विस्तार हुआ, उन्नीस सौ सड़सठ में इसके सड़सठ जिलों की पहचान की गई। फिर क्या हुआ, सिंचाई आयोग ने 30% सिंचित क्षेत्र का मापदंड लेकर इस एरिए का परिसीमन किया और वो सन है उन्नीस सौ बहत्तर। बिल्कुल बहुत बढ़िया, उन्नीस सौ बहत्तर के अंदर सिंचाई आयोग ने इसका परिसीमन किया था इस एरिए का। अगला प्रश्न, निम्न में से किन राज्यों में सूखे का प्रभाव नहीं पड़ता है? पड़ना चाहिए था जैसी उनकी सिचुएशन है, लेकिन नहीं पड़ता। पंजाब, हरियाणा, उत्तरी राजस्थान या फिर उपयुक्त सभी। आपको पता है पंजाब, हरियाणा और उत्तरी राजस्थान यानी हनुमानगढ़ गंगानगर वाला जो इलाका है, यहां पर सिंचाई की सुविधा मिल जाती है इस एरिए को। तो सिंचाई के प्रसार के कारण इस क्षेत्र में सूखे का प्रभाव नहीं पड़ता, इसलिए उत्तर हो गया अपना उपयुक्त सभी, यानी तीनों ही एरियाज इसके अंदर शामिल रहते हैं। चलिए, पूरा चैप्टर का रिवीजन हो रहा है, एक एक बात हम अच्छे से क्लियर कर रहे हैं। इंदिरा गांधी नहर परियोजना कब शुरू हुई? पहले प्रश्न आया था कंसेप्ट किसने दिया, तो हमने कह दिया कंवर सेन जी ने दिया था। कब दिया था? हमने कह दिया 1948 में दिया। तो फिर उनके दिए गए कंसेप्ट को इंप्लीमेंट करना कब स्टार्ट किया था? छप्पन, अट्ठावन, साठ या बासठ? क्या है सही उत्तर? और सही उत्तर है बिल्कुल बिल्कुल भाई 31 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन, दूसरा ऑप्शन सही है। तारीख की बात करें तो 31 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन।
को इस कंसेप्ट पर काम शुरू हो चुका था। अगला प्रश्न, योजना आयोग का स्थान नीति आयोग ने ले लिया, लेकिन यह बताना है कब लिया। हालांकि हम पहले बात कर चुके हैं, सभी में एक जनवरी है, तेरह चौदह पंद्रह सोलह, ये अच्छा एक ऑप्शन यहां चौदह चौदह सेम आ गया, इसको एक को पंद्रह कर लो आप, तेरह चौदह पंद्रह सोलह बता दीजिए। योजना आयोग का स्थान नीति आयोग ने कब लिया? बिल्कुल वही है, एक जनवरी 2015 को, एक जनवरी 2015 को। अगला प्रश्न, इंदिरा गांधी नहर परियोजना का पुराना नाम, प्राचीन नाम क्या है? राजस्थान नहर, भारत नहर, महात्मा गांधी नहर या केसरी नहर? इसका पुराना नाम है राजस्थान नहर। और इंदिरा गांधी की हत्या के बाद उन्नीस सौ चौरासी में इसका नाम चेंज करके क्या कर दिया था? इंदिरा गांधी नहर परियोजना, I G N P, Indira Gandhi नहर प्रोजेक्ट कर दिया था। पहले इसका पुराना नाम राजस्थान नहर था। अगला प्रश्न है, इंदिरा गांधी नहर हरिके बांध से निकलती है। पहले ये प्रश्न था ना किस बांध से निकलती है, तो हरिके बांध से निकलती है। अब आपको ये बताना है ये हरिके बांध है कहां, किस स्टेट में है? पंजाब में, राजस्थान में, हरियाणा में या मध्य प्रदेश में? क्या होगा सही उत्तर? हरिके बांध है, ये है जी पंजाब के अंदर। पंजाब के अंदर सतलुज और व्यास नदी के संगम पर हरिके बैराज बना हुआ है और ये जगह है पंजाब के अंदर। और इस इंदिरा गांधी नहर से सबसे अधिक लाभ हुआ है वो है पश्चिमी राजस्थान को। पश्चिमी राजस्थान जो कि रेगिस्तानी क्षेत्र है, वहां तक इसका पानी पहुंचाया गया है। अगला प्रश्न, इंदिरा गांधी नहर परियोजना कितने क्षेत्र में सिंचाई सुविधा उपलब्ध करवाएगी या करवाती है? आंकड़े आपके सामने लाख हेक्टेयर में दिए गए हैं, पंद्रह पॉइंट तिरसठ, सोलह पॉइंट चौंतीस, अठारह पॉइंट बीस या उन्नीस पॉइंट तिरसठ। क्या है जी सही उत्तर? सही उत्तर है बी। इस नहर तंत्र की अगर कुल नियोजित लंबाई की बात करें तो आपको पता है 9060 किलोमीटर है और ये उन्नीस पॉइंट तिरसठ, बिल्कुल चौथा ऑप्शन उन्नीस पॉइंट तिरसठ लाख हेक्टेयर कृषि योग्य कमांड क्षेत्र में सिंचाई की सुविधा प्रदान करेगी। अगला प्रश्न, द पॉपुलेशन बम पुस्तक के लेखक कौन है? द पॉपुलेशन बम के पुस्तक के लेखक एहरलिच, मिडोस, अमर्त्य सेन या इंदिरा गांधी? सही उत्तर बिल्कुल, और वो है जी एहरलिच। एहरलिच ने the population बम पुस्तक है वो लिखी थी। कब प्रकाशित हुई थी ये? 1968 में। आप ये भी ध्यान में रख सकते हैं, 1968 में ये पुस्तक प्रकाशित हुई थी। एक यहां पर मिडोस का जिक्र आ रहा है, मिडोस और इसके कुछ साथी थे, इन्होंने भी 1972 के अंदर एक पुस्तक प्रकाशित की थी जिसका नाम था the limit, the limit to growth. तो ये भी आप ध्यान में रख सकते हो, the limit to growth, ये प्रश्न भी बन सकता है। अगला प्रश्न है जी, ब्रंटलैंड रिपोर्ट कब प्रकाशित की गई? बहुत बढ़िया प्रश्न। ब्रंटलैंड रिपोर्ट, एक तो ये ध्यान रख लीजिए, आप ऑप्शन देख रहे हो तब तक, ब्रंटलैंड रिपोर्ट का संबंध, कई बार ऐसा प्रश्न आ जाता है किससे संबंधित है, तो इसका संबंध है वो है सतत पोषणीय विकास से, सतत पोषणीय विकास से। अब बात आती है भी ये कब प्रकाशित हुई, तो उसका सही उत्तर क्या है जी, और वो है पहला ही ऑप्शन इसका सही हो जाता है, और वो है 1987 में। ब्रंटलैंड रिपोर्ट 1987 में प्रकाशित हुई और इस रिपोर्ट का जो नाम था वो है अवर कॉमन फ्यूचर। तो ये थे जी आज इस आपके छठे चैप्टर के 29 प्रश्न। अब आपको जल्दी से अपना इंट्रोडक्शन देते हुए अपना रिजल्ट है वो जरूर शेयर करना है। तो कल फिर अगले चैप्टर के इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चनों के ऊपर बात करेंगे और बहुत जल्द रिवीजन की क्लासेस है वो भी स्टार्ट हो जाएगी। हाथ अब धीरे-धीरे ठीक हो रहा है तो जल्द रेगुलर आपसे मिलूंगा। फिर मिलते हैं, तब तक जय हिंद, जय भारत।